सुने है मुलागीत राजा मजरी को अपनाना चाहता था जबरी मजरी से पहले मैंकेशरी को अपना लिया था माहर यादों की बड़ी बेटी मैंकेशरी को जबरन अपना लिया था एक लड़ीका भी पैदा हो गये मुलागीत के द्वारा बहुत क्रूर था घमन भी अहंकारी निर्दई करीबों के मान सम्मान को सम्मान नहीं समझता था घमन टूटल समाजवाद बना के लोग वहा गए लरे और मजरी को आजाद करवाए शौरू दादा धरम का बेटा होइलन माई से लोरीक शौरू दादा धरम का बेटा जैसे भगवान की शुरपले नंद बाबा के घर वैसे शौरू दादा का इतिहास है समाजवाद में ये लोग उतना ही दूर तक चले लेकिन सच्चाई है समाजवाद का जहन्डा फहराने में अगर किसी का नाम आता है तो दो नाम आता है और इतिहास के मायने से पड़े लिखे लोग एक बिरहाग आवजा थे ही ना बिरहाज समाज में नंदलाल रभी एक लवता कलाकार है जो आपके सामने ये पेस करने जा रहा है और वल्ली वल्ल और सच्चाई है आज भी मबाईल पर आप सर्च करेंगे तो पाजाएंगे समाज बाद की निव और समाज बाद की पुरूधा समाज बाद का मतलब तनी से बजाते राजा एकर बाद हम बताव जाते